कि हिंदू पक्ष की 5 मांगे क्या है? हिंदू पक्ष की मांग नमबर 1 शिंगार गोरी के दर्शन, पूजा और धार्मिक्रिया के अधिकार मिले हिंदू पक्ष की मांग नमबर 2 कोट स्थाई आदेश दे कि पूजा से हिंदू पक्ष को रोका ना जाए हिंदु पक्ष की मांग नमबर 3, कोट स्थाय आदेश दे कि तस्वीरों और मूर्थी को तोड़ा ना जाय? हिंदु पक्ष की मांग नमबर 4, प्रदेश सरकार को सुरक्षा और भक्तों की सुरक्षा के बंदुबस्त का आदेश दे अपनी मांग के समर्थन में हिंदू पक्ष की तरफ से दलीलें कोट में पेश की गई हिंदू पक्ष की दलील नमबर एक ग्यानवापी के पिछले हिस्से में शिंगार गौरी विराजमान है हिंदू पक्ष की दलील नमबर दो भक्त लगातार श्रिंगार गोरी के दर्शन और पूजन करते आ रहे हैं हिंदू पक्ष की दलील नमबर 3 Antes 1993 में श्रिंगार गोरी के रोजाना दर्शन पर यूपी सरकार के मौखिक अदेल्चसे से त्रोक लगी हिंदू पक्ष की दलील नमबर चार, रोजाना दर्शन की बजाय, वक्तों को सिर्फ एक दिन दर्शन की अनुमती दी गई हिंदू पक्ष की दलील नमबर पांच, जैसे पहले भगत शिंगार गौरी की पूजा करते आ रहे हैं, वैसे ही पूजा का हक चाहते हैं हिंदू पक्ष की दलील नमबर चे, ग्यानवापी के तहगाने का स्वामित्व हिंदूओं के पास है हिंदू पक्ष की इसी मांग को मुस्लिम पक्ष की तरफ से गलट ठहराए गया, मुस्लिम पक्ष की तरफ से कोट में दलील पेश की गई थी दलील नमबर एक औरंगसेब ने मंदिर तोड़कर 1679 में मस्जिद बनवाई दलील नमबर तू, 350 वर्षों से ज्यादा वक्त से जमीन पर मुस्लिमों का कबजा दलील नमबर तीन, स्वामित्यू का सबूत 1983 के खसरा में मौजूद है दलील नमबर चार, सबसे बड़ी बात ग्यानवाफी वक्त की प्रॉपर्टी है दलील नमबर पांच, जमीन वक्त की है, तो हिंदू पक्ष को पूजा का अधिकार नहीं मुस्लिम पक्ष की तरफ से अरजी यही डाली गई कि शिंगार गोरी की पूजा की मांग को लेकर डाली गई अरजी सुनने योगी नहीं है लेकिन जिला जजज ने मुस्लिम पक्ष की इस दलील को सिरे से खारिच कर दिया ओर्डर का पॉइंट नमबर वन, हिंदू पक्ष ने पूजा करने की मांग की है ओर्डर का पॉइंट नमबर दो, हिंदू पक्ष की मांग पूजा की है, जमीन के स्वामित नुका नहीं ओर्डर का पॉइंट नमबर ती है, हिंदू पक्ष की तरफ से मस्जित को मंदिर घोशित करने की मांग नहीं है order का point number 4 हिंदू पक्ष ने सिर्फ पूजा की मांग की है जिसे 1993 तक रोजाना करते थे order का point number 5 हिंदू पक्ष की आचिका सिर्फ पूजा के अधिकार तक सिमित है order का point number 6 मामला मल्कियत का नहीं बल्कि पूजा करने के अधिकार का है order का point number 7 पूजा करने का अधिकार किसी के लिए भी मौलिक अधिकार है order का point number 8 2020 तक पूजा जारी थी तो हिंदु पक्ष की अर्जी में places of worship एक बाधत नहीं